तो दोस्तों आज है फिफ्थ मार्च 2024, बाजार में आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी, साथ में थोड़ा सा करेक्शन भी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 22,400 के फिर से नीचे आके 22,356 पॉइंट पे लगभग 0.22% गिरावट के साथ। और इस बात का अलर्ट आपको मैं कल सेम टाइम 10:30 की वीडियो में क्लियरली मेंशन कर दिया था कि आज बाजार थोड़ा सा वॉलेटाइल होने का चांस है, जब तक ना निफ्टी 50 22,500 का लेवल ब्रेक कर जाए तब तक थोड़ा बहुत वॉलेटाइल हो सकता है। अब सवाल ये उठता कि कल बुधवार क्या होगा। एक तो देखिए बैंक निफ्टी की एक्सपायरी और फिर से देखिए ग्लोबल मार्केट में हल्का फुल्का कमजोरी देखने को मिला। आइए जान लेते हैं कल क्या होगा। उसके साथ साथ share market से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ एस डी एस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों सबसे पहले चलिए देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि कल बैंक निफ्टी एक्सपायरी के दिन बाजार किस तरफ मूव कर सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को कवर किया जे एम फाइनेंशियल की तरफ से एक एनालिस्ट ने। अरे सर जी आप पहले अपने कंपनी को बचाइए, कल आपके कंपनी का शेयर गिरेगा, आरबीआई ने नोटिस भेज दिया। एनीवे उस बारे में भी हम बातचीत करेंगे। फिलहाल देखिए इनके अकॉर्डिंग जो मेंशन किया आज निफ्टी 50 जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया वहां से देखिए थोड़ा बहुत इनके अकॉर्डिंग ऊपर नीच यानी वॉलेटाइल होने का चांस है। साथ में कुछ crucial resistance and support level भी मेंशन किया, जैसे कि ऊपर की तरफ इन्होंने मेंशन किया बाईस हज़ार साढ़े चार सौ से लेके बाईस हज़ार पाँच सौ एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन, और नीचे की तरफ बात करें तो जो सपोर्ट जोन है 22,250 से लेके 22,300। साथ में ये भी मेंशन किया अगर ये लेवल ब्रेक किया तो लगभग 22,125 से लेके 22,150 तक आने का चांस है। बट ओवरऑल बात करें मार्केट का सेंटिमेंट थोड़ा बहुत बेरिश हो सकता है दोस्तों इनके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट देखिए सेम टॉपिक को ही कवर किया मनी कंट्रोल की वेबसाइट में, जो अपना एक और यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू मेंशन किया, technical view, Nifty likely to remain volatile with support at 22,200, India VIX drop for the fifth day. तो इनके अकॉर्डिंग भी आप देख लीजिए जो बाजार में थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी आगे भी आपको देखने को मिल सकता है, ऐसा ही थोड़ा बहुत हमें हिंट देखने को मिला। नेक्स्ट दोस्तों आज की डेट में कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा आउट हुआ, जैसे कि आज इंडिया का जो सर्विस पीएमआई डेटा थोड़ा बहुत हमें कम देखने को मिला, मतलब compare to month on month basis पे, मतलब जो जनवरी पे था 61 पॉइंट समथिंग, वहाँ से थोड़ा बहुत यहाँ पे ईज मतलब थोड़ा बहुत कम हुआ 60.6 के आसपास। बट उसके साथ साथ ये बात भी सही है जो कंज्यूमर इन्फ्लेशन रेट है वो आज इंडिया के अंदर काफ़ी कम होता हुआ नजर आया। नेक्स्ट देखिए आज सडन आपने देखा होगा कि बैंक निफ्टी के अंदर तो तेज़ी था, ठीक है, बट आईटी स्टॉक्स या आईटी सेक्टर्स में खास करके जो बड़े आईटी कंपनीज है उसमें गिरावट हुआ। और उसके पीछे देखिए दो रीज़न था। एक तो देखिए जैसे कि मैं आपको कल 10:30 वाली वीडियो मतलब सेम वीडियो में कहा था कि सुबह सुबह आपको नैस्डैक का जो फ्यूचर है उसको फॉलो अप करना है, और अगर आपने फॉलो किया आपको अच्छे से मालूम होगा कि आज नैस्डैक का फ्यूचर जो है सुबह से नेगेटिव चल रहा था। ये तो पहला वाला रीज़न हो गया। दूसरा रीज़न ये भी था कि सीएलएसए ने जितने भी बड़े आईटी स्टॉक्स है उसको डाउनग्रेड किया, चाहे टीसीएस की बात करें, एचसीएल टेक की बात करें, Infosys से लेके विप्रो, जिस कारण आज हमने देखा कि एक एक शेयर कहीं डेढ़ परसेंट, दो परसेंट, ढाई परसेंट तक हमें गिरावट देखने को मिला, और जिस चलते आज आईटी स्टॉक्स के अंदर भी गिरावट हुआ।
नेक्स्ट हम बात करेंगे IREDA. बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सर आज IREDA के ऊपर क्या करें बताइए। तो देखिए IREDA के शेयर में आज फिर से गिरावट हुआ, जो कि लास्ट डे भी हमें देखने को मिला, इवन लास्ट दो तीन दिन से चल रहा ये गिरावट। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले देख लेते हैं जो मार्केट एनालिस्ट द्वारा यहाँ पे मेंशन किया, पहले आप देख लीजिए। जैसे कि एंजल वन हो गया 130 का यहाँ पे नीचे टारगेट दिया, मतलब अगर सडन लेवल ब्रेक होता है तो नीचे 130 तक आने का चांस है। ऊपर की तरफ देखिए जो इंपॉर्टेंट जोन मेंशन किया जहाँ से बार बार शेयर रिजेक्ट हो रहा है एक सौ पैंसठ से लेके एक सौ पचहत्तर। सेम टॉपिक को यहाँ पे कवर किया, दूसरे कुछ और एनालिस्ट ने अपना एक स्टेटमेंट दिया, मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मेंशन किया कि नीचे की तरफ 135 और ऊपर की तरफ 180, ये रेंज के आसपास शेयर ट्रेड कर सकता है। दूसरा देखिए यहाँ पे एक और एनालिस्ट ने मेंशन किया नीचे 140 ऊपर की तरफ 160 इमीडिएट रेजिस्टेंस, अगर ये 60 लेवल मतलब 160 ब्रेक करते तो तभी पॉसिबिलिटी है 175 तक पहुंचने का। उसके बाद देखिए और भी बहुत सारे यहाँ पे ब्रोकरेज है या एनालिस्ट है उनके द्वारा ही थोड़ा थोड़ा कोई कहा कि नीचे की तरफ 127 से 28 के आसपास एक सपोर्ट है, बहुत सारे एनालिस्ट ने कहा नीचे 124 के आसपास सपोर्ट है, ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस है 164 के आसपास, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए ज़्यादातर एनालिस्ट जो है टाइम के साथ साथ थोड़ा बहुत अभी बेरिश नज़र आ रहा है IREDA की शेयर को लेकर। बाकी देखिए देखिए मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए पेशेंस के अलावा और कुछ नहीं है, ठीक है। अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, कोई इंटरनल इशू नहीं है, बस थोड़ा पेशेंस आप दिखाइए, बाकी देखना जब रिकवरी होगा अल्टीमेटली ऑटोमेटिकली आपको अच्छा खासा मुनाफा मिल जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखिए आज ऑलरेडी सेकंड लास्ट वाली वीडियो में कवर कर चुका हूँ। एक और बार जैसे कि मैं अभी शुरुआत पहले ही बोल रहा था कि जेएम फाइनेंशियल के बारे में, यहाँ जेएम फाइनेंशियल के ऊपर एक्चुअली आज आरबीआई ने बाजार क्लोज होने के बाद कुछ सडन सेगमेंट के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दिया। देखिए RBI bars JM Financial from financing against shares and debenture on serious deficiencies. तो इसके बारे में दोस्तों सेकंड लास्ट वीडियो में मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर चुका हूं और जिसके चलते मैं बोलूँगा कि कल जेएम फाइनेंशियल की शेयर के ऊपर भी नजर रखिए, इसके अंदर में भी लोअर सर्किट लगने का चांस है। अब देखिए लगातार हमने देखा ना केवल आज की रेट में देखिए, आज तो हो गया आपका जेएम फाइनेंशियल, लास्ट डे भी हमने देखा था आईएफएल फाइनेंस हो गया है ना, उसके भी पहले पेटीएम हो गया। तो ये तीनों या उसके पहले भी और भी बहुत सारे ऐसे एनबीएफसी को लगातार आरबीआई द्वारा दोस्तों यहाँ पे नोटिस भेजा गया, बहुत सारे सेगमेंट को रेस्ट्रिक्शन कर दिया। इसके ऊपर बेस करके एक बहुत बड़ा बैंकर, सीनियर बैंकर आप बोल सकते हो, उदय कोटक जी, ठीक है, इनके तरफ से एक बहुत मैं बोलूँगा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि too much regulatory guardrail could impact growth rate. ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इन्होंने दिया। एक्चुअली इंडिया का जो ग्रोथ रेट है ना, आगे थोड़ा बहुत स्लो डाउन भी हो सकता है, बिकॉज देखिए मैं बार बार आपको क्यों बोलता हूँ कि देखिए जैसे कि एक डेवलपिंग नेशन डेवलप नेशन की तरफ बढ़ेगा, यहाँ पे बहुत सारे सेक्टर के ऊपर काम होगा, उसमें एक तो ऑब्वियसली इंफ्रा पे इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो गया, बट मेन जो सेक्टर है फाइनेंसिंग सेक्टर, उसको आप कभी इग्नोर नहीं कर सकते, फाइनेंसिंग सेक्टर। और यहाँ पे अगर थोड़ा बहुत आपको कमज़ोरी या थोड़ा ज़्यादा ही हमें वीकनेसेस देखने को मिलता है तो उस केस में बहुत ज़्यादा आगे भी रेस्ट्रिक्शन, मतलब जो इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में रेस्ट्रिक्शन आ सकता है। तो इनके तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया। आइए अब बात करेंगे दोस्तों थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट में, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, एकदम ही फ्री है, आपको तो कोई पैसा नहीं लगता, बट मुझे बहुत यहाँ पे मोटिवेशन मिल जाता है आप लोगों के सब्सक्राइब करने से और लाइक करने से। तो प्लीज़ दोस्तों गो फॉर।
ओके, डो जोन्स की बात करें, फिलहाल आप देख लीजिए जो यूएस मार्केट में समय हुआ है ग्यारह बज के अट्ठावन minute, almost zero point seven nine percent नीचे पहुंच चुका है। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें नैस्डैक कंपोजिट, यहाँ पे आज सुबह से इसका फ्यूचर भी नेगेटिव में चल रहा था। अभी अगर हम बात करें 1.72%, तो मतलब दोस्तों कल फिर से आईटी स्टॉक्स के ऊपर नज़र होना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे नैस्डैक मतलब आईटी सेक्टर, टेक सेक्टर। और आप पूछेंगे ऐसे क्यों? क्योंकि देखिए हाल फिलहाल में बहुत जल्दी, मतलब बहुत जल्दी यूएस के अंदर बहुत सारी इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, जैसे कि जॉब डेटा, अनएम्प्लॉयमेंट रेट होगा। उसके साथ साथ जो most important Fed chair testimony, ये दोस्तों कल से शुरू होगा, परसों इसका आउटकम निकलेगा। मतलब कल हो गया आपका छः, छः और सात, सात मतलब बृहस्पतिवार, ठीक है, बृहस्पतिवार को सेवेंथ को इसका आउटकम निकलेगा। तो जिसके बारे में मतलब जिसको लेके बाजार भी थोड़ा बहुत डाउटफुल है, ठीक है। तो जिसके चलते आज हमने देखा कि शेयर में थोड़ा बहुत करेक्शन। बाकी बात करें कि यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील में भी थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिला, अभी फिलहाल नीचे की तरफ मूव कर रहा है। ब्रेंट क्रूड की बात करें, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे ट्रेड कर रहा है। विप्रो लिमिटेड एडीआर वर्जन की बात करें, मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। हाँ, यहाँ पे भी देखिए 1.84% फिर से यहाँ पे गिरावट, आज इंडियन मार्केट में भी गिरावट हुआ फिर से। तो Infosys लिमिटेड एडीआर की बात करें 2.2% की गिरावट। H D F C bank limited ADR की बात करें 0.44% की तेज़ी। आईसीआईसीआई बैंक के अंदर भी ऑलमोस्ट आधा परसेंट तक गिरावट। गिफ्ट निफ्टी की बात करें, ये देख लीजिए, मैं आपको अभी जो अपडेट दिखा रहा हूँ दस बज के कितना सत्रह मिनट का एकदम लेटेस्ट अपडेट है। तो लेटेस्ट अपडेट के अनुसार आप देख सकते हो गिफ्ट निफ्टी पहुंच चुका है 22,427 पॉइंट पे, जहां पे आज निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया था 22,356 पॉइंट पे। और जैसे कि आपको मालूम होगा कि गिफ्ट निफ्टी हमेशा 50-100 पॉइंट ऊपर ही ट्रेड करता है नॉर्मल इंडेक्स से, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है। अब चलिए थोड़ा सा हम देख लेते हैं एफ एस डी एस का डेटा। तो एफ एस डी एस द्वारा आज दोस्तों काफ़ी शॉकिंग डेटा है। बाजार आज थोड़ा कमज़ोरी जरूर था, बट एफ एस द्वारा आज हमें खरीदारी देखने को मिला। कितना 574 करोड़ का शेयर आज परचेस किया एफ I S ने। साथ ही साथ दोस्तों डी I S ने भी खूब माल उठाया, मतलब ये जो गिरावट का पूरा फायदा उठा रहे हैं बड़े इन्वेस्टर्स। डी I S ने परचेस किया 1834 करोड़ का शेयर, एफ I S ने परचेस किया 574 करोड़ की शेयर। बाकी बात करें देखिए इसराइल और हमास के बीच में एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ निकल के आया है कि दो ऐसे इंडियंस के दोस्तों डेथ हुआ है इस लड़ाई में, और यहाँ पे इनके तस्वीर भी यहाँ पे मेंशन यहाँ पे दिया है एक्चुअली। तो ये काफ़ी शॉकिंग पार्ट है। और जो सारे हमारे यहाँ पे दोस्त या मित्रों वहाँ पे है, मैं तो बोलूँगा से, इस सेफेस्ट पोजीशन पे पहुँच जाए और या तो खुद देश में ही लौट आ जाए। बाकी बात करें टी ए थर्टी फाइव इंडेक्स के अंदर थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिला, zero point six nine percent drop होके आज इस रैली टॉप इंडेक्स जो कि क्लोजिंग दिया। खैर दोस्तों न्यूज़ तो हमने पूरा कवर कर लिया, बात करेंगे कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके चलता हूँ।
तो दोस्तों अभी आपके सामने मैंने ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। अब चलिए सबसे पहली जो आपको कल फॉलो अप करना है कल सुबह और आज रात का, मतलब आज रात में यूएस मार्केट कहाँ पे क्लोजिंग दे रहा है, ठीक है। एक तो हो गया आपका डॉ जोन्स और दूसरा हो गया आपका नैस्डैक, ठीक है। ये आपको सबसे पहले फॉलो करना है कि आज रात में डॉ जोन्स और नैस्डैक किस तरफ यहाँ पे क्लोजिंग दे रहा है। उसके साथ साथ कल सुबह जब इसका फ्यूचर, मेरी बात को ध्यान से सुनना, इसका जो फ्यूचर ओपन होगा सुबह सुबह, उसके ऊपर भी आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद देखिए कल क्योंकि बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है और आज बैंक निफ्टी एक्चुअली बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर आके क्लोजिंग दिया। कौन से इंपॉर्टेंट लेवल, जैसे कि आपको मैं कल भी कहा था कि ये जो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ है, लास्ट टाइम आज से लगभग डेढ़ हफ्ता पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला था। अब इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए इसके ऊपर आके क्लोजिंग दिया, तो ये रेजिस्टेंस दोस्तों कल एक अच्छा सपोर्ट बन सकता है। But at the same time ऊपर की तरफ कुछ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी है, मतलब ऊपर की तरफ वो है फोर्टी एट थाउजेंड, जो कि इसके पहले भी हमने देखा था मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे, यहाँ पे बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस दिया था। कौन सा नंबर, फोर्टी एट थाउजेंड। तो कल देखिए चैलेंज फेस करेगा ऊपर की तरफ फोर्टी एट थाउजेंड, नीचे की तरफ ऑलमोस्ट forty seven thousand four hundred के आसपास एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है बैंक निफ्टी। तो मोस्ट ऑफ द चांस ये है कि कल भी मुझे लग रहा है कि बाजार थोड़ा बहुत हाई वॉलेटाइल हो सकता है, हाई वॉलेटाइल, ठीक है। तो ऐसे में अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल आप देख लीजिए निफ्टी फिफ्टी के लिए। जब तक ना देखिए, मैं कल भी आपको कहा था, आज भी बोलूँगा कि जब तक निफ्टी फिफ्टी जो है बाईस हज़ार पाँच सौ ये लेवल को ब्रेक सक्सेसफुली ना कर पाए, ऊपर जाके स्टेबल ना हो जाए, तब तक देखिए बाजार वॉलेटाइल रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो ऐसे में अगर हम बात करें ऊपर की तरफ जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दे सकता है कल अगर ऊपर मूव किया तो बाईस हज़ार साढ़े चार सौ, नीचे की तरफ बात करें जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बन सकता है निफ्टी फिफ्टी के लिए वह है बाईस हज़ार ढाई सौ। इसी रेंज के आसपास में भी कल बाजार मूव कर सकता है। बाकी दोस्तों आपका कोई क्वेरीज है प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए, और वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट के थ्रू वो भी साथ में बता देना। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।